हाँ जी, वेलकम डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आपके साथ आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे Z test और इसमें हम डिस्कशन करेंगे hypothesis testing about the difference between two independent correlation coefficients. इसकी अंडरस्टैंडिंग के लिए हमने दो एग्जांपल्स सिलेक्ट की हैं जो जो आपके साथ हम डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट्स, फर्स्ट एग्जांपल्स है जो क्वेश्चन नंबर वन की फॉर्म में है। Two independent samples of size 23 and 21 pairs of observations were analyzed and their coefficient of correlation was found as 0.5 and 0.8 respectively. Does this value differ significantly? तो इस क्वेश्चन में स्टूडेंट सबसे पहले हम हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन है वो हम नोट डाउन करते हैं कि हमारे पास पहला सैंपल है जो वो है 23 का, और उस सैंपल का जो कोरिलेशन है, ठीक है, वो है 0.5, और जो सेकंड सैंपल है, सेकंड सैंपल की इंफॉर्मेशन है N2 और उस सैंपल का साइज है 21 और जो R है उसकी वैल्यू है 0.8। तो हमने डिस्कस क्या करना है इसमें, डिस्कस ये करना है कि हमने ये चीज़ वेरीफाई करनी है कि जो, जो दो सैंपल हैं, ये हो गया सैंपल वन और ये इंफॉर्मेशन होगी सैंपल टू की। हमने ये डिसाइड करना है कि हमारे पास जो दो सैंपल हैं उसके जो कॉफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है, जैसे ये है आर वन जिसकी वैल्यू पॉइंट फाइव है, जो आर टू है उसकी वैल्यू पॉइंट एट है, कि ये दोनों जो कॉफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है इंडिपेंडेंट सैंपल्स के, क्या ये डिफर कर रहे हैं, क्या इनमें सिग्निफिकेंट डिफरेंस है या नहीं है, ये चीज़ हमने वेरीफाई करनी है। ये ही Hypothesis, Hypothesis हमने टेस्ट करना है और इसके लिए इस्तेमाल होगा Z test. ठीक है जी, तो Z test का फार्मूला स्टूडेंट्स हम पहले नोट डाउन कर लें। Z test, so Z test का फार्मूला है, सो पहले आपने क्या करना है कि Z1 माइनस Z2, ठीक है, Z1 की वैल्यू निकालनी है, फिर Z2 की वैल्यू फाइंड आउट करनी है और दोनों का डिफरेंस लेना है। और नीचे क्या करना है, देखो नीचे है हमारे पास स्टूडेंट्स अंडर रूट लेके वन ओवर, ठीक, one over n minus N one minus three sign plus का one over N two minus three. So Z one हम निकालेंगे फार्मूला यूज करके, Z2 भी हम निकालेंगे फार्मूला यूज करके। जो वन, जो अंडर रूट के अंदर हैं values one over N one minus three, so N one है सैंपल वन की जो, ठीक है, साइज है, और जो एन टू है वो है सैंपल्स, अ, टू का साइज। ठीक है, जो स्टूडेंट थ्री माइनस किया ये डिग्री ऑफ फ्रीडम माइन, अ, फाइंड आउट करने के लिए किया है, ठीक है। ये हमारी डिग्री ऑफ फ्रीडम के लिए हमने एन वन माइनस थ्री और एन टू माइनस थ्री किया है, ठीक है। तो z1 कैसे आएगा? तो z1 के लिए स्टूडेंट्स फार्मूला है, z1 के लिए फार्मूला है one point one five one three, फिर लॉग, लॉग का बेस टेन, और फिर है formula one plus R one over one minus R, one minus R one. ये है formula students Z one find out करने का। तो सबसे पहले हम z1 निकालते हैं और यहाँ पे फार्मूला दूसरा भी हम, ठीक है, प्रेजेंट करते हैं। Z2 आएगा स्टूडेंट्स one point one five three, ठीक, लॉग का base ten, one plus R two, one minus R two. तो डिफरेंस कहाँ पे है स्टूडेंट्स? Z1 के लिए हमने आर वन यूज की है, Z2 के लिए हमने are to का इस्तेमाल किया है, ठीक है। तो हम ये वैल्यू निकालते हैं अभी। तो देखो Z1 one point one five one three log ten, ठीक है जी, और यहाँ पे one plus R one, R one हमारा कितना है पॉइंट फाइव, तो वन में point five, one plus point five, नीचे वन माइनस पॉइंट फाइव, तो Z one is equal to one point one five one three log ten, ऊपर वन पॉइंट फाइव स्टूडेंट्स, नीचे हमारे पास आ गया पॉइंट फाइव। तो अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो Z one one point one five one three log, ठीक है जी, टेन, तो थ्री आ गया, ये आ गई वैल्यू हमारे पास, ठीक है। अब हमारे पास ये वैल्यू को हमने सॉल्व करना है, यानी कि ये तो चलो वैल्यू है हमारे पास, जो लॉग वैल्यू है ना ये वाली, ये हमने सॉल्व करनी है। ये कैसे सॉल्व करनी है इसको हम डिटेल में यहाँ पे समझेंगे, ठीक है। इसको समझने के लिए स्टूडेंट्स ये करना है आपने, क्योंकि बेसिकली ये सब चीज़ हम इस तरह से लिख सकते हैं। देखो लॉग टेन थ्री का हमने रिजल्ट निकालना है। सपोज करो रिजल्ट आपका x है, ठीक है जी, रिजल्ट आपका x है, ओके। तो ये फार्मूला बेसिकली हम ऐसे भी लिख सकते हैं, तो स्टूडेंट्स हम इस चीज़ को रीराइट करेंगे ऐसे। देखो ये वाला फार्मूला, ये चीज़ हम इस तरह से लिख सकते हैं, a की power x is equal to b। So a क्या चीज़ है? A है जो लॉग का बेस है, ठीक है, वो है 10, 10 की power x। What is b? B is this one, 3। तो हमने ये फाइंड आउट करना है बेसिकली, ठीक है। अगर आपको लगे कि आप ऐसे डायरेक्टली नहीं फाइंड आउट कर सकते तो आप ये चीज़ फाइंड आउट करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। और ये चीज़ कैसे हमने सॉल्व करनी है तो देखिए, take log on both sides, आप दोनों साइड्स लॉग लीजिए, ठीक है। जब आप लॉग लेंगे तो ये बनेगा x log 10 is equal to log 3, ये चीज बनेगी, ठीक है। हाँ, 10 की power x is equal to 3 का बोथ साइड्स हमने लॉग ले लिया, ठीक है। और एक आपको पता होगा स्टूडेंट्स कि लॉग m की पावर n होती है ना, जो वो n log m की फॉर्म में हम लिख सकते हैं, ठीक है। इस चीज को हम इस तरह लिख सकते हैं, ठीक है। तो x log 10 is equal to log 3। अब हमने क्या करना है, log 10 और log 3 की वैल्यू देखनी है, ठीक है। Log 10 की वैल्यू स्टूडेंट्स 1 होती है, 1.000 ये होती है, ठीक है, 1 होती है, 1 भी लिख सकते हो और 1.00 भी लिख सकते हो, ठीक है। Log 3 की वैल्यू आप कैसे देखोगे? Log 3 की वैल्यू देखने के लिए स्टूडेंट्स आप ये कर सकते हो कि जो 3 है ना, इसको अगर मैं ऐसे लिख दूं तो कोई दिक्कत तो नहीं ना, मतलब 3.000 तो भी ये 3 रहेगा, ठीक है। तो अब करना क्या है, लॉग देखने के लिए आपने, ठीक, फर्स्ट 4 डिजिट्स आप उठा लो, फर्स्ट 4 डिजिट्स, ठीक है जी, क्लियर ना, ये हो गया फर्स्ट 4 डिजिट्स। उसके बाद पहले 2 डिजिट का पेयर बना लो और फिर आखिरी का भी पेयर बना लो, ठीक है। जो फर्स्ट का पेयर बनाया उसको आपने ऐसे ट्रीट करना है कि डेसिमल नहीं देखना, बस वो 30 है ना आपके लिए, तो 30 आपने 30 का लॉग देखना है। और जब लॉग देखते हैं तो स्टूडेंट्स दो चीजें होती हैं, करेक्टरिस्टिक्स होता है, एक मंटीसा पार्ट होता है। एक करेक्टरिस्टिक यानी कि करेक्टरिस्टिक डॉट मंटीसा, ठीक है। तो सबसे पहले आपने करेक्टरिस्टिक देखना है। करेक्टरिस्टिक आप कैसे देखोगे, जो डेसिमल है ना, डेसिमल, डेसिमल की लेफ्ट साइड आप डिजिट काउंट करो कितना है, एक ही डिजिट है ना, 3, ओनली 1 डिजिट, 1 में से 1 माइनस कर दो तो कितना आ गया, 0, 0 लगा दो। अब डॉट, ठीक है, डॉट की लेफ्ट साइड, पॉइंट की लेफ्ट साइड तो आपकी करेक्टरिस्टिक की वैल्यू आ गई, पॉइंट के राइट साइड आपकी मंटीसा वैल्यू आएगी जो हम टेबल में देखेंगे, ठीक है। और वो टेबल में वैल्यू कैसे हमने नोट डाउन करनी है वो देखो, 30 हमारी वैल्यू है, ठीक है, इसको हमने 30 ट्रीट करना है क्योंकि लॉग का, लॉग का बेस 10 है, इस करके 3 का लॉग नहीं हम दे सकते, देख सकते, हम 30 का लॉग देखेंगे, ठीक है। 30 का लॉग देखने के लिए अपने क्या करना है, 30 का लॉग 0 में देखना है, then जो फोर्थ डिजिट है वो भी हमारा 0 है, उसमें हमने नहीं देखना क्योंकि अगर फोर्थ डिजिट 0 है तो नहीं देखना, अगर फोर्थ डिजिट 1 से स्टार्ट हो, 1 2 3 4 5 है ना, तो हमने देखना है, ठीक है। इसके लिए हमने टेबल, आ, आपको टेबल दिखा के ना, टेबल के ऊपर कोशिश करेंगे कि आपको अंडरस्टैंड हो, ठीक। तो हम टेबल यूज करते हैं। तो देखो स्टूडेंट्स, ये हमारे पास है टेबल, ठीक है, लॉग टेबल। हमने देखना है, देखो ये जो चीज है ना, देखो 30 तो हम देखेंगे इस साइड से, इस साइड से देखेंगे 30, और 30 कहाँ पे है ये देखो, ये आ गया हमारा 30, ठीक है। और हमने देखना कहाँ था, 30 का 0 में और अगेन 0 में, ठीक है। तो ये देखो जो थर्ड डिजिट है वो ये है, थर्ड डिजिट हम यहां पे देखेंगे और फोर्थ डिजिट यहां पे देखेंगे, बट फोर्थ डिजिट हमारा स्टार्ट हो रहा है कहां से, 1 से, ठीक है। हमारे पास क्या था, ऐसे था 3.000, 30 का हमने 0 में देख लिया और फोर्थ डिजिट भी 0 में देखना था, बट फोर्थ डिजिट हमने यहां पे देखना है, यानी कि ये होता है थर्ड डिजिट के लिए, ये फोर्थ डिजिट के लिए, ठीक है। फोर्थ डिजिट हमारा 0 नहीं है, इसके इसलिए हम 30 का सिर्फ 0 में देखेंगे, ठीक है। 30 का 0 में आ गया हमारा फोर, फोर सेवन सेवन वन, ठीक है जी। तो ये हम नोट डाउन कर लेते हैं 4771, ठीक है जी, क्लियर, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अब हम इसे लिख देंगे यहां पर, ठीक है, 4771, ठीक है। तो ये आया था हमारे पास वैल्यू, ठीक है, हमने लिख दी, ठीक है, पॉइंट के बाद 4771, ठीक है जी। अब ये वैल्यू हम पुट कर देंगे यहां पे, क्योंकि ये सारे की वैल्यू हमारे पास आ गई है अब, ठीक है जी। थोड़ा सा रेस कर लें, ठीक। तो स्टूडेंट जो वैल्यू है हमारे पास है ना, ये वाली, अब x निकाल लो क्योंकि ये हमारा, ठीक है, x की वैल्यू यहाँ पे पुट हो जाएगी, और जब हम 1 को डिवाइड करेंगे तो वो सेम वैल्यू हमारे पास, यानी कि x हमारे पास आएगा x is equal to Point four seven seven one, ठीक है जी। तो यहाँ पे Z1 हमारा आ जाएगा 1.1513 और जो log 10 3 की वैल्यू है, क्योंकि हमने बोला था ना log 10 3 is equal to x, तो x की वैल्यू हमारे पास आ गई 0.4771, ठीक है। तो यहाँ पे Z1 हमारे पास आ गया, ठीक है। अब हमने क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई करके स्टूडेंट्स इसकी वैल्यू हमारे पास आएगी पॉइंट फाइव फाइव, ये राउंड ऑफ करके हमने स्टूडेंट्स लिखी है, ठीक है, point five five, done. Similarly students अब हम निकालेंगे इसकी वैल्यू, तो देखो ये वैल्यू कैसे आएगी, देखो जी is equal to one point one five one three, ठीक है जी, log ten one plus R two, R two की वैल्यू कितनी है पॉइंट एट, सो वन में प्लस पॉइंट एट ऐड करेंगे तो वन पॉइंट एट आ जाएगा, और नीचे वन माइनस are to तो पॉइंट टू आ जाएगा, ठीक है जी। तो आ गया हमारे पास one point one five one three log, ठीक है जी, टेन और नाइन, क्योंकि one point eight divided by point two is nine, ठीक है। तो अब हम स्टूडेंट्स इसकी वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। इसके लिए फिर वही बात, ठीक है, तो आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो, अगर आपने डायरेक्टली देखना है तो हमने पिछले बार भी देखा, ठीक है, कि निकल के तो हमारे पास लॉग थ्री की वैल्यू आई ना, जो भी हमने देखा थर्टी का लॉग देखा था वो पॉइंट फोर सेवन, ठीक है, सेवन वन आ गया था। यहाँ पे हमने पॉइंट, सॉरी, हमने नाइन का लॉग देखना है, नाइन का लॉग हमारे पास डायरेक्टली तो नहीं होता, ठीक है ना, तो वो हम किसका देखेंगे, नाइन्टी का, ठीक है जी, वो नाइन्टी का लॉग हम देख के यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है जी। तो स्टूडेंट्स हमने लॉग का बेस टेन और नाइन का लॉग देखना है, नाइन मीन्स नाइन्टी, यानी कि इस, ये लॉग ऐसे देखा जाएगा नाइन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, नाइन्टी का लॉग देखेंगे ज़ीरो में, और फोर्थ डिजिट ज़ीरो है उसकी देखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और जो हमारे पास करेक्टरिस्टिक आएगा, क्यों देखो पॉइंट की लेफ्ट साइड हमारे पास ओनली वन डिजिट है, ठीक है, ओके, वन से वन गया माइनस तो ज़ीरो, तो हमारे पास जो लॉग है, जो लॉग वैल्यू है, ठीक है, तो वो आएगी नाइन्टी की जो लॉग वैल्यू है, ठीक है, वो आएगी स्टूडेंट्स point nine five four two. तो आप ये सब जो लॉग की वैल्यू है उसको यहाँ पे पुट कर दो one point one five one three और bracket point nine five four two, इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो one point ज़ीरो नाइन एट आ गया, जिसको हम वन पॉइंट वन ज़ीरो भी मेंशन कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हमारे पास z1 की वैल्यू पॉइंट फाइव फाइव आ गई और z2 की वैल्यू वन पॉइंट वन ज़ीरो आ गई। तो यहाँ पे वैल्यूज पुट कर दो, ठीक है। और यहाँ पे ना स्टूडेंट्स हमने साइन इग्नोर करना है, चाहे वो जो डिफरेंस है between z1 and z2, चाहे वो नेगेटिव आए चाहे पॉजिटिव, हमने सिर्फ, ठीक है, without sign value, um, put up करनी है। सो पॉइंट फाइव, ठीक है जी, क्लियर, माइनस, ठीक है, वन पॉइंट वन ज़ीरो, ठीक है जी। नीचे स्टूडेंट्स आएगा हमारे पास, देखो one over N one minus three, तो हमारे पास वन ओवर ट्वेंटी आएगा, ठीक है जी, वन ओवर ट्वेंटी, क्योंकि ट्वेंटी थ्री था, ट्वेंटी थ्री में से थ्री माइनस कर दिया हमने, फिर साइन प्लस का, फिर one by N two minus three, N two यानी कि twenty one, twenty one minus three means हमारे पास आया एटीन, ठीक है स्टूडेंट्स, एटीन। तो इसे सॉल्व करके स्टूडेंट्स हमारे पास फाइनल वैल्यू जो z की आएगी, जो कैलकुलेटेड है वैल्यू z की, वो वन पॉइंट सिक्स नाइन आएगी, ठीक है जी। तो वन पॉइंट नाइन सिक्स, ठीक है स्टूडेंट्स, आ गई। तो इसके बाद अब हम लिखेंगे स्टूडेंट्स यहाँ पे नल हाइपोथेसिस। वैसे तो नल हाइपोथेसिस हमने सबसे स्टार्टिंग में लिखना था, बट हम अब भी लिख सकते हैं। तो ये देखो नल हाइपोथेसिस, नल हाइपोथेसिस में हमने ये लिखना है कि there is no significant difference, there is, there is no significant, ठीक है जी, difference between two coefficient of correlation, ठीक है, जो हमारे पास दो डिफरेंट कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है डिफरेंट सैंपल्स के, उनमें कोई भी सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं है। ये है हमारा, ठीक है, नल हाइपोथेसिस। तो नल हाइपोथेसिस हम एक्सेप्ट करेंगे या रिजेक्ट करेंगे, ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि हमारी जो वैल्यू है calculated, this is the calculated values, ठीक है, उसका कंपैरिजन हम टेबल वैल्यू से करेंगे, जो z की टेबल वैल्यू है, ठीक है जी। टेबल वैल्यू स्टूडेंट्स हमारे हम लेंगे फाइव परसेंट लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस पे, ठीक है। फाइव परसेंट लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस पे जो z की वैल्यू होती है वो वन पॉइंट नाइन सिक्स होती है। तो अब हम क्या नोटिस कर रहे हैं कि हमारी z की जो कैलकुलेटेड वैल्यू है, z की जो कैलकुलेटेड वैल्यू है that is smaller than z की जो टेबल वैल्यू है। तो इसका मतलब ये कि आपने नल हाइपोथेसिस क्या करना है, एक्सेप्ट करना है, एक्सेप्ट करने का मतलब क्या कि भाई जो दो आर्स हैं हमारे पास, यानी कि जो आर वन है और जो are to है, इनमें कोई सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं है, ये बात हमने एक्सेप्ट की। तो हमारे हमारे प्रोसीजर ने हमें ये बताया कि भाई आर वन और are to के में दोनों की वैल्यू में, जो अलग अलग सैंपल्स की वैल्यू में कोई खास डिफरेंस नहीं है, वो सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं है, ठीक है जी। तो ये था स्टूडेंट्स क्वेश्चन, ठीक है। अब हम अलग से एक और क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करेंगे। होप सो ये क्वेश्चन आपको अंडरस्टैंड, ठीक है। तो आपको ये भी बता दें स्टूडेंट्स कि लॉग में हम कोशिश करेंगे कि अलग से एक वीडियो डालें कि सो that कि जो लॉग की जो कैस, कैसे कैलकुलेशन होती है वो आपको अच्छे से पता चले, ठीक है। इस वीडियो में मैंने, मैंने हमने कोशिश की है कि थोड़ा बहुत आपको लॉग के बारे में बता सकें, ठीक है, बट इसके बारे में हम अलग से वीडियो भी डालेंगे, ठीक है जी। तो सेकंड न्यूमेरिकल करते हैं स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट डिस्कस करते हैं हम, हम आपके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें है कि test the significance of the correlation, ठीक है, R point five from a sample of size 18 against hypothesized population correlation, ठीक है, 0.7, यानी कि हमारे पास एक हाइपोथेसाइज्ड यानी कि अज्यूम्ड पॉपुलेशन का एक कोरिलेशन है, ठीक है, that is 0.7, और हमने एक सैंपल भी लिया हुआ है, उसी पॉपुलेशन में से एक सैंपल है जो कि 18, जिसका साइज है 18 आइटम्स, ठीक है, 18 पेयर्स है उसमें, 18 पेयर्स का जो कोरिलेशन है that is 0.5। हमने अब ये चेक करना है, हमारा हाइपोथेसिस ये बनेगा कि there is no significant difference between the जो पॉपुलेशन का कोरिलेशन कोएफिशिएंट है और जो सैंपल का कोरिलेशन कोएफिशिएंट है। So there is no difference, यानी कि difference is not significant. So difference is not significant. So this is the difference is not significant. This is the null hypothesis that we have assumed. ठीक है, अब स्टूडेंट्स हमारा आपके साथ डिस्कस करेंगे फॉर्मूला। सो स्टूडेंट्स फॉर्मूला बिल्कुल सेम है, हल्का सा चेंज है, ठीक है। वो हल्का सा चेंज इसलिए है कि पहले क्वेश्चन में हमारे पास दोनों सैंपल थे, हमने सैंपल के कोरिलेशन कोएफिशिएंट का डिफरेंस चेक करना था कि सिग्निफिकेंट है या नहीं है। अब हमारे पास सैंपल एक है और एक है पॉपुलेशन का कोरिलेशन, तो इसमें थोड़ा सा फार्मूला हल्का सा चेंज होगा। तो z की वैल्यू देखो, z का फार्मूला आएगा students z minus Z P over One over under root n minus three, ठीक है जी, ये फार्मूला है वन ओवर, ठीक है, under root n minus three, ठीक है जी। और जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है उस इंफॉर्मेशन में से सबसे पहले हम निकालेंगे z, ये वाला, इसको आप z1 भी बोल सकते हो, z1 ही लिख लो, ठीक है। सो z1 निकालें 1.1513, ठीक है जी, लॉग, लॉग, ठीक है जी, लॉग 10 जैसे पहले था, ठीक है, 1 प्लस आर 1 माइनस आर, ठीक है जी, और इसको सॉल्व भी कर दें 1.1513, ठीक है, लॉग 10, ठीक है, लॉग का बेस 10 है, और ये सॉल्व होके स्टूडेंट्स are की वैल्यू कितनी है 0.5, ठीक है जी, तब 1 प्लस 0.5 ओवर 1 माइनस 0.5, और जब इसको हम सॉल्व करेंगे स्टूडेंट्स ये आएगा 3, ठीक है, 3 आ जाएगा सॉल्व करके, यहाँ पे वैल्यूज पुट करके ना इसकी वैल्यू 3 आ जाएगी, ठीक है। तो अब हमने फिर 3 मीन्स 30 का लॉग देखेंगे जैसे पहले किया था, ठीक है। तो सेम प्रोसीजर हम रिपीट करेंगे और अब हम डायरेक्ट इस लॉग की वैल्यू लिखेंगे, और ये लॉग हमारा पहले भी 0.4771 आया था, अब भी, ठीक है जी। और वैल्यू आ गई स्टूडेंट्स पॉइंट, अ, फाइव फोर नाइन टू, जिसको हम राउंड अप करके ऐसे भी लिख सकते हैं, 0.55 भी लिख सकते हैं। ये आपकी, ठीक है, इच्छा पे निर्भर करता है कि आपने क्या करना है, ठीक है। अब स्टूडेंट्स हम निकालें ZP यानी कि पॉपुलेशन का Z, ठीक है जी। इसमें भी स्टूडेंट्स सेम फार्मूला है 1.153 लॉग, ठीक है जी, 10, बस यहाँ पे चेंज है 1 प्लस, ठीक है, रो 1 माइनस रो। तो स्टूडेंट्स ये P नहीं है, इसको हम रो बोलते हैं, ठीक है, आर एच ओ रो, ठीक है जी, क्लियर। तो इसकी वैल्यू निकालें 1.1513, ठीक है जी, लॉग 10, लॉग का बेस 10, देखो P की कितनी वैल्यू है 0.7, यानी कि 1.7 डिवाइडेड बाय 0.3, ठीक है जी, क्लियर। 1 प्लस 0.7, 1 माइनस 0.7, ठीक है, तो डिवाइड करके स्टूडेंट्स आएगा लॉग 10, ये सब डिवाइड करके हमारे पास आ गया, ठीक है जी, ज़ीरो, सॉरी ये नहीं है, 5.67 आ गया, ठीक है जी, ये नहीं है वैल्यू, ठीक है जी, ये नहीं है फाइव, आ, मतलब कि ठीक है इतना है। सो, अब क्या करना है, इसका लॉग देखना है। लॉग आएगा स्टूडेंट्स इसका 1.1513, इसका लॉग दिए। तो स्टूडेंट्स वैसे बता दूं 5.67 का लॉग देखा कैसे जाएगा, तो आप क्या करोगे, ऐसे देखोगे, ठीक है, 56 का 7 में देखोगे, 56 का 7 में, तो वो आ गया आपका पॉइंट सेवन फाइव थ्री सिक्स, क्योंकि करेक्टरिस्टिक जो है वो जीरो आएगा क्योंकि पॉइंट की लेफ्ट साइड में एक ही डिजिट है, ठीक है। और सॉल्व करके स्टूडेंट्स हमारे पास जो वैल्यू है वो आ गई point eight six seven six. अब हमने यहाँ पे वैल्यू पुट करनी है। ये फार्मूला स्टूडेंट्स ऐसे भी लिखा जा सकता है, इसको हल्का सा मैं चेंज करूँगा, वो आपको इजी लग सकता है। वन ओवर है ना ये वाली चीज़, तो इसको आप ना वैसे ही इधर डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर दो, वन ओवर लिखने की बजाय इसको यानी कि इस फार्मूला को रीराइट करके ऐसे भी लिखा जा सकता है। अब आपने वैल्यू पुट करनी है, ठीक है, Z1 की, ZP की, Z1 की वैल्यू आपके पास ये है, ठीक है, ZP की वैल्यू आपके पास ये है, ठीक है, बाकी जो n है ये सैंपल का लेना है स्टूडेंट, सैंपल का, ठीक है, सैंपल आपके पास 18 का है, ठीक है, तो वैल्यूज आप ठीक है पुट कर दो सारी, लाइक point five four nine two minus point eight six seven six, ठीक है, into n minus three under root करके, ठीक है, एटीन वो फिफ्टीन आ जाएगा, ठीक है जी। और सारी वैल्यू सॉल्व करके स्टूडेंट्स हमारे पास जो वैल्यू आएगी, ठीक है जी, वो आ गई कैलकुलेटेड वैल्यू, यानी कि जो कैलकुलेटेड वैल्यू है z की, ठीक है जी, वो 1.233 है, ठीक है, this is the calculated value of z, ठीक, इतनी आ गई। अब हमने चेक करना है, तो हमको ये तो पता ही है कि 5% लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस पे जो टेबल वैल्यू है, जो टेबल वैल्यू है z की, वो 1.96 है। अब हमारे पास z की जो कैलकुलेटेड वैल्यू है वो स्मॉलर देन है z की टेबल वैल्यू से। सो फिर अगेन नल हाइपोथेसिस क्या हो गया, एक्सेप्टेड। एक्सेप्टेड मींस कि there is no difference between, ठीक है, जो पॉपुलेशन का, ठीक है, कोरिलेशन कोएफिशिएंट है और जो सैंपल का है, जो डिफरेंस है, जो है भी, जैसे हमको विजिबल है कि एक वैल्यू 0.5 है और एक 0.7 है, हमको तो विजिबली तो वैसे लगता है ना कि डिफरेंस है, बट हमारा टेस्ट जो बोल रहा है वो बोल रहा है कि जो डिफरेंस है वो एग्जिस्ट नहीं करता, वो सिग्निफिकेंट नहीं है। अगर वो डिफरेंस आया भी हुआ है तो वो सिर्फ हो सकता है कि सैंपलिंग की एरर हो, उसकी बदौलत आया हो, ठीक है। सो हमने टेस्ट एक्सेप्ट कर लिया, ये एक्सेप्ट कर लिया कि भाई इन दोनों वैल्यूज में जो दोनों कोरिलेशन कोएफिशिएंट हैं, एक सैंपल का और एक पॉपुलेशन का, there is no significant difference.
तो ये थे स्टूडेंट्स दो क्वेश्चन। ये क्वेश्चन नो डाउट स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट पे थे, ये दोनों एग्जाम में आए थे क्वेश्चन, ठीक है, तो हमने उनकी रिक्वेस्ट पे ये क्वेश्चन, ठीक है स्टूडेंट्स डायरेक्टली फोकस करके, ठीक है, सॉल्व किए हैं, ठीक। और हमने जो को लॉग है, लॉग के बारे में कोशिश करेंगे अलग से लेक्चर बनाएंगे। और सभी का धन्यवाद, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आप ज़रूर बताना कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा, ठीक है। Thank you ji, thanks.